जाएंगे मुंबई में जो भी बनेगी दरन नीती आप लोगों को बताएंगे आप लोगों को बताएंगे। और भार्दवाज की भी पृतिक्रिया सामने आई है और हाल की दिनों में अर्विन किज्रिवाल ने जिस तरीके से 36 गड़ और मद्यप्रदेश में धुआंधार जनसभाय और रहलिया की उस पर भी काफी चर्चाएं हो रही थी। 36 गड़ और मद्यप्रदेश दोनों ही राज्यों में कॉंग्रेस की मजबूत इस्तिती मानी जाती है। 36 गड़ में कॉंग्रेस की सरकार है और मद्यप्रदेश में भी पिशलिशनाव में पार्टी को जीत मिली थी। पार्टी इस बार भी जीत की उमीद लगाए बैठी है। अब कई तरे की चर्चाएं शुरू हो गई है। साफ नजर आ रहा है कि बदान सभा चुनाव में इंडिया का गड़ बंदन साथ आए ना आए लोग सभा चुनाव के लिए सब एक जुट होने को तयार है। क्योंकि जिस तरीके से अलका लामा ने किजरिवाल के हिलाप बयान दिये और उसके बाद भी कॉंग्रिस ने उन्हें CWC में एहम जगा दी। कॉंग्रिस ने भी एक तरीके से साफ इशारा किया है कि चुनावों को लेकर उसकी अपनी तयारिया है। ऐसा ही कुछ हाल पश्रिम बंगाल में भी है। इंडिया गणबंदन में TMC और पॉंग्रिस तो हैं लेकिन कॉंग्रिस नेता अधिर रंजन चौधरी TMC और ममता पर हमला करने का कोई मौका नहीं कवाते। इसके लावा TMC भी लगातार कॉंग्रिस पर हमला करते रहती है। क्या इससे माना जाएगी इंडिया गणबंदन के दल्ब सिर्फ मोधी सरकार या BJP को लोगसभा चनाओं में हराने के लिए साथ आएंगे और राजियों के चनाओं में अलग-अलग लड़ सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो क्या जनता इंडिया गणबंदन पर भरोसा कर पाएगी?